Hello friends, welcome on cook with ND. आज मैं बनाने वाली हूँ बिना आटा गूंथे आप मैदे की सॉफ्ट और टेस्टी रोटी कैसे बनाएं। लिक्विड से हम आज रोटी बनाने वाले हैं, तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी,
अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आए तो मेरे चैनल cookwithnd पे सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है। बेल आइकन पे क्लिक करें। बेल आइकन पे क्लिक करने से आप सभी को मेरी न्यू रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगी।
यहाँ पे मैंने 2 कप मैदा लिया है। इस कप के नाप से हाफ टी स्पून ऐड करूँगी पाउडर शुगर, 1/4 टीस्पून ऐड करेंगे नमक। इसी कप के नाप से मैं पानी ऐड करूँगी 2 कप और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें कोई गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। मिक्स करने के बाद इसमें मैं ऐड करूँगी 1 चम्मच तेल। तो आप देख रहे हैं हमें इस तरह का चाहिए लिक्विड डो। तो चलिए अब हम रोटी बनाना स्टार्ट करें। यहाँ पे मैंने लो फ्लेम पे पैन को गरम कर लिया है। मैंने नॉन स्टिक पैन लिया है और अब हम इसमें ये लिक्विड डो को डालेंगे और इसे अच्छे से फैला लेंगे, जैसे हम डोसा को फैलाते हैं। और इसे मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे रोटी की तरह सेक लूँगी। थोड़ी देर पकने के बाद ये बहुत ही आसानी से पैन को छोड़ देगा। अब इसे पलट देंगे और आप देख रहे हैं फुली फुली लिक्विड मैदे की रोटी बनके तैयार है। तो अब मैं इसे निकाल के पेपर नैपकिन पे रख लूँगी और इसी तरह से मैं और लिक्विड रोटी बना लूँगी। तो आपने देखा लिक्विड मैदे की रोटी बनके तैयार है। आप देख रहे हैं बहुत ही सॉफ्ट बना ये और बहुत ही फुला फुला बना था और ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को, खासकर ये बॉयज़ के लिए बहुत अच्छा है, जिन्हें आटा गूंथना नहीं आता, जिन्हें रोटी बेलना नहीं आता, वो इस तरह से रोटी बना सकते हैं। बहुत ही अच्छी रेसिपी है, बहुत ही आसान है, तो ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल cookwithnd पे सब्सक्राइब करें। मेरे वीडियोस को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिए। Thank you for watching.